नमस्कार मैं दिव्याशा कोठारी स्टेडी नेटवर्क की करिंट अफेर सीरीज में आपका स्वागत करती हूँ नेशनल खबरों में हाल ही में जल शक्ती मंत्राले ने आवास और शहरी मामलों के मंत्राले के साथ मिलकर रिवर्सिटीज अलायन्स RCA लॉंच किया है ये भारत में नदियों के किनारे बसे शहरों के सतत प्रबंदन को लेकर भारत में एक समर्पित विचार मंच है आर्थिक मामलों के मंत्री मंदलिय समीती ने 2021 से 2026 की अवधी के लिए महासागरिय सेवाए मौडलिंग अनुप्रयोग संसादन और प्रध्योगी की ओसमार्ट योजना को जारी रखने की मंजूरी दे दी है हाल ही में राष्ट्र परिवार सरस्ट सर्वेक्षन एन फचेस 2019-2021 के नविंतम आकड़े जारी किये गए हैं ये आकड़े कुल प्रजनंदर, टोटल फर्टेलिटी रेट, प्रती महिला पर कुल बच्चों की औसत संख्या के संबन में गिरावट की प्रवर्ती को दर्शाते हैं भारत में राष्ट्र अंगदान दिवस पिछले 10 वर्षों से हर साल 27 निविंबर को मनाया जाता है इस दिन का उद्देश जागरोकता को बढ़ावा देना और मृतकदाताओं द्वारा स्वस्त सेवा और मानव जाती में किये गए निश्वार्त योगदान को पहचारना मानवता में हमारे विश्वास को फिर से स्थापित करना है 2021 में 12 राष्ट्र अंगदान दिवस है यह स्वास्त और परिवार कल्यान मंत्राले के तहत राष्ट्र अंग और उत्तक प्रत्यारोपन संगठन N.O.T.T.O. द्वारा आयोजित किया जाता है इंटरनेशनल खबरों में हाल ही में U.S. Federal Bureau of Investigation FBI ने कहा है कि हवाना सिंड्रॉम के मुद्दे से निपटना सर्वोच प्रत्मिकता है तथा यह इसके कारण की जाच करने के साथ साथ कर्मचारियों को किस प्रकार इससे सुरक्षा प्रदान की जाए इस बात का निरिक्षिन करेगा Economy से जुड़ी खबरों में हाल ही में श्रम मंत्राले ने आधार वर्ष 2016 के साथ मजदूरी दर सूचकांग WRI की एक नई श्रंकला जारी की है श्रम भ्यूरो द्वारा मजदूरी दर सूचकांग का संकलन और रख रखाव किया जा रहा है इसी के साथ हमारे आज की Current Affairs यहीं समापत होते हैं धन्यवाद